Hi, this is Manish Sharma. So ये वीडियो में हम लोग सीखने वाले AUTO EXCEL SHEET ऑटोमेशन में कैसे सिनारियो बनाना है, क्योंकि आप लोग अभी तक मैन्युअली सिनारियो बना रहे थे, थोड़ा आपको कैलकुलेशन में प्रॉब्लम होगा क्योंकि आप मैन्युअली कर रहे हो चीज़ों को, एक्सेल में कैलकुलेट करना पड़ रहा है। सो, मैंने क्या किया, मैंने एक फाइल में ऑटोमेशन फॉर्मूलाज डाल दिए हैं। यहाँ पर आपको सिर्फ स्ट्राइक प्राइस लिखना है, ऑप्शन प्रीमियम लिखना है और कितने नंबर ऑफ लॉट्स में आपने ट्रेड किया वो लिखना है, और यहाँ पर ऑटोमेटिकली सिनारियो क्या हो जाएगा, रेडी हो जाएगा। अब मैं आपको ये एक्सेल कैसे यूज करना है मैं आपको एग्जांपल के साथ बताता हूँ। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो एक्सेल को पता नहीं है कि कॉल या पुट क्या होता है, तो एक्सेल को आपको एक कोडिंग लैंग्वेज देना पड़ेगा कि वन मतलब कॉल, माइनस वन मतलब पुट। तो मैंने यहाँ पर एक कोडिंग लैंग्वेज दिया हुआ है। अगर आप ये ए कॉलम में वन लिखते हो तो एक्सेल क्या समझ रहा है, कॉल है। अगर आप ये ए कॉलम में माइनस वन लिख रहे हो तो एक्सेल क्या समझ रहा है, पुट ऑप्शन है। ठीक है, तो हम लोगों ने कोडिंग लैंग्वेज दे दिया एक्सेल को। यहाँ पर आप वन लिखोगे तो एक्सेल समझेगा कॉल है, यहाँ पर आप माइनस वन लिखोगे तो एक्सेल समझेगा पुट है। यहाँ तक क्लियर है। अब लॉन्ग एंड शॉर्ट में क्या है, यहाँ पर नंबर ऑफ लॉट्स है। अगर आपने एक लॉट बाई किया है तो प्लस वन लिखना है, अगर आपने दो लॉट बाई किया है तो प्लस टू लिखना है, अगर आपने तीन लॉट बाई किया है तो प्लस थ्री लिखना है। तो नंबर ऑफ लॉट्स है यहाँ पर। अगर आपने लेट से किसी स्ट्रैटेजी में एक लॉट सेल किया है तो माइनस वन लिखना है। अगर आपने किसी स्ट्रैटेजी में दो लॉट सेल किया है तो यहाँ पर माइनस टू लिखना है। अगर आपने किसी स्ट्रैटेजी में तीन लॉट सेल किया है तो आपको माइनस थ्री लिखना है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। सी कॉलम जो है वो नंबर ऑफ लॉट्स है, ए कॉलम जो है वो हम लोगों ने एक्सेल को समझाने के लिए ए कॉलम बनाया है कि वन मतलब कॉल, माइनस वन मतलब पुट। अब आपको याद होगा प्रोटेक्टिव कॉल स्ट्रैटेजी मैंने आपको एग्जांपल दिया था, तो ये सेम स्ट्रैटेजी हम लोग AUTO EXCEL SHEET में डाल के ऑटोमेटिकली सिनारियो बनाते हैं। ये सेम ट्रेड सेम स्ट्रैटेजी। तो यहाँ पर हम लोग ने क्या ट्रेड लिया है, फ्यूचर एक लॉट सेल किया है 394 में और एक लॉट कॉल बाय किया है 390 का कॉल 22 में। तो सेम सिनारियो हम लोग AUTO EXCEL SHEET में बनाते हैं। तो फ्यूचर आपने सेल किया है तो फ्यूचर में यहाँ पर आपको तो यहाँ पर आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली जीरो ही रहेगा। यहाँ पर आपको लॉन्ग एंड शॉर्ट में आपको लिखना है माइनस वन। क्यों लिखना है, क्योंकि आपने फ्यूचर एक लॉट क्या किया है, सेल किया है। फ्यूचर का कोई स्ट्राइक प्राइस होता नहीं है, फ्यूचर में आपको डायरेक्टली यहाँ पर प्राइस लिखना है क्या रेट में आपने सेल किया है। तो 394 में हम लोगों ने सेल किया है और यहाँ पर मैंने 111 कर दिया है। क्यों, क्योंकि हम लोग कॉल बाइंग कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने वन लॉट लिखा कॉल, स्ट्राइक प्राइस लिखा है यहाँ पर 390 और 22 में हम लोगों ने खरीदा है। अब मैंने प्रॉपरली दोनों ट्रेड प्लॉट कर दिया है। उसके बाद जो ये रिमेनिंग सेल्स बचते हैं यहाँ पर आपका मैंडेटरी वैल्यू होना चाहिए जीरो।
जब ये वैल्यू जीरो होगा तभी एक्सेल समझेगा कि उस सेल में कोई पोजीशन नहीं है। तो हम लोग ने यहाँ पर भी कोडिंग दिया हुआ है, अगर आप जीरो लिखोगे तो एक्सेल समझेगा कि वो सेल में कोई पोजीशन नहीं है। अब यहाँ पर लॉट साइज दिया आईसीआईसीआई बैंक का 1375, तो यहाँ पे हम लोगों ने आईसीआईसीआई बैंक का 1375 का लॉट साइज भी लिख दिया। यहाँ पर आपको एट द मनी लिखना है। At the money strike price आपका था 390, तो मैंने 390 लिख दिया। अब यहाँ पर स्ट्राइक डिस्टेंस आपको दिख रहा होगा। स्ट्राइक डिस्टेंस का मतलब क्या होता है कि मैंने यहाँ पर 40 लिखा है, तो ये सिनारियो 40 रुपीज के गैप में दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ पर मैंने 10 किया फॉर एग्जाम्पल, तो अब ये सिनारियो दस-दस रुपए के गैप में दिखा रहा है। अब ध्यान से देखना स्ट्राइक डिस्टेंस का इंपॉर्टेंस क्या है। यहाँ पर मुझे अगर सिनारियो बनाना है, मुझे देखना है कि 290 पे कितना प्रॉफिट आ रहा है, तो मुझे यहाँ पर कॉलम ऐड करना पड़ेगा, 290 लिखना पड़ेगा और उसके बाद कैलकुलेशन करना पड़ेगा। लेकिन एक्सेल में मुझे 290 लिखने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर मैं सिर्फ स्ट्राइक डिस्टेंस चेंज करूंगा। स्ट्राइक डिस्टेंस मैंने 20 किया तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा 290 आ गया, 290 पे इतना प्रॉफिट आएगा, 310 पे इतना प्रॉफिट आ रहा है 85,000। सो मैंने 20 किया तो यहाँ पर 290 का पीएनएल बता दिया। अब आप देख सकते हो 350 पे कितना प्रॉफिट आ रहा है, 30,250 रुपीज। ये सिनारियो और ये सिनारियो आपका मैच हो रहा होगा। 350 पे कितना प्रॉफिट आ रहा है, 30,250। 450 पे कितना लॉस हो रहा है, 24,750। 350 पे 30,250, 450 पे 24,750। इसके ऊपर कितना भी जाने दो फिक्स लॉस है, नीचे कितना भी आने दो अनलिमिटेड प्रॉफिट है। तो आपका सिनारियो बन गया, रेडी हो गया। AUTO EXCEL SHEET में आपको सिनारियो बनाने के लिए टाइम लगेगा मैक्सिमम 30 सेकंड्स। अगर आपको एक्सेल अच्छे से आता है तो 15-20 सेकंड में आप किसी भी स्ट्रैटेजी का सिनारियो बना सकते हो। ये फाइल मैंने आपको साथ में दे दिया है, कैलकुलेशन में आपको इजी हो और आप फास्ट सिनारियो बना सको। लेकिन यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ, आप ये एक्सेल पे पूरा डिपेंड मत हो जाना। अगर आपने यहाँ पर एक मिस्टेक किया तो एक्सेल सिनारियो गलत बता देगा, और गलत बताएगा तब क्या होगा, आपको एक्सेल में प्रॉफिट दिख रहा है लेकिन एक्चुअल में पोजीशन में लॉस दिख रहा होगा। क्यों? क्योंकि आपने एक्सेल में मिस्टेक किया है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। एक्सेल में आपको सिनारियो बनाना है, उसके बाद आपको वही सिनारियो मैन्युअली बना के भी क्रॉस चेक कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूँ मिस्टेक कैसे होता है। यहाँ पर मैंने गलती से लिख दिया एट रुपीज, ठीक है, 22 में खरीदा था लेकिन गलती से मैंने टाइप कर दिया एट रुपीज। तो यहाँ पर 350 पे प्रॉफिट कितना दिखा रहा है, 49,500, लेकिन 49,500 प्रॉफिट नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि हम लोगों ने कॉल खरीदा था 22 में, तो 350 पे 30,000 प्रॉफिट आएगा। इस तरीके की आप मिस्टेक कर सकते हो अगर आप AUTO EXCEL SHEET में सिनारियो बना रहे हो, बहुत फास्ट सिनारियो बना रहे हो। अगर आप AUTO EXCEL SHEET में सिनारियो बना रहे हो तो एक बार आप क्रॉस चेक कर लो, जो आपने ट्रेड्स प्लॉट किए हैं, जो आपने स्ट्राइक प्राइस प्लॉट किया है वो करेक्ट है या नहीं है, क्योंकि इस तरीके का मिस्टेक होने के चांसेस ज़्यादा होंगे।
तो इसलिए मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप सिनारियो AUTO EXCEL SHEET में बनाओ और उसके बाद मैनुअली भी एक्सेल में बना लो तो क्रॉस वेरीफाई हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने 22 लिख दिया, अब ये करेक्ट पीएनएल है। ये मैंने आपको प्रोटेक्टिव कॉल स्ट्रैटेजी का सिनारियो बना के दिखाया। अब हम लोग बुल कॉल स्प्रेड का सिनारियो बनाते हैं इसमें। तो बुल कॉल स्प्रेड स्ट्रैटेजी आपको याद होगा, हम लोग ने 330 का कॉल बाई किया था, 340 का कॉल सेल किया था। तो यहाँ पर अब फ्यूचर में जीरो वैल्यू कर दूंगा। फ्यूचर मैंने जीरो वैल्यूज कर दिया, क्यों कर दिया? क्योंकि अभी हम लोग फ्यूचर में ट्रेड नहीं कर रहे। एक कॉल बाई किया है, एक कॉल सेल किया है, 330 का कॉल बाय, 340 का कॉल सेल। तो यहाँ पर वन वन ही रहेगा, क्यों? क्योंकि इस कॉल में हम लोग ट्रेडिंग कर रहे हैं। एक कॉल बाई किया है, एक कॉल सेल किया है, सेल मतलब माइनस वन। थ्री थर्टी का कॉल हम लोगों ने बाई किया है, 340 का कॉल हम लोगों ने सेल किया है। ये 14 में बाई किया, ये 11 में सेल किया है। लॉट साइज 1800 है, at the money strike price 330 है। यहाँ पे आप स्ट्राइक डिस्टेंस कुछ भी लिख सकते हो। नॉर्मली आप स्ट्राइक डिस्टेंस एक रेंज के हिसाब से लिखना। अब मैं आपको समझाता हूँ, लेट से एक्सपायरी में ज़्यादा दिन बचा है तो आपका सिनारियो का रेंज क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ज़्यादा मूवमेंट आ सकता है। अगर आप कोई भी स्ट्रैटेजी एक्सपायरी वीक में कर रहे हो तो सिनारियो का रेंज क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, क्योंकि कम टाइम बचा है, कम मूवमेंट आने के चांसेस ज़्यादा होंगे। सो एक्सपायरी वीक में आप अगर सिनारियो बना रहे हो तो स्ट्राइक डिस्टेंस कम रखना है। अगर आप स्टार्ट ऑफ द मंथ में कोई स्ट्रैटेजी सिनारियो बना रहे हो तो स्ट्राइक डिस्टेंस ज़्यादा रखना है। स्ट्राइक डिस्टेंस रबर बैंड के जैसे है, अगर आपको सिनारियो का रेंज बड़ा करना है तो स्ट्राइक डिस्टेंस बढ़ाना पड़ेगा, अगर आपको सिनारियो का रेंज छोटा करना है तो स्ट्राइक डिस्टेंस कम करना पड़ेगा। अब मैं आपको यहाँ पर एग्जांपल दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर सिर्फ 1 लिखा तो अब ये देखो एक एक रुपए के गैप में दिखा रहा है, अभी एक एक रुपए के गैप में सिनारियो बता रहा है, लेकिन मुझे पता है कि इससे थोड़ा ज्यादा मूवमेंट आएगा। मैंने यहाँ पर स्ट्राइक डिस्टेंस 10 कर दिया तो अब मुझे दस दस रुपए के गैप में सिनारियो बता रहा है। आई होप आपको स्ट्राइक डिस्टेंस इंपॉर्टेंट पार्ट समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 5400 मैक्सिमम लॉस है, 12600 मैक्सिमम प्रॉफिट है। अब ये प्रॉफिट एंड लॉस और ये प्रॉफिट एंड लॉस आपका क्या होना चाहिए, मैच होना चाहिए। मैनुअली सिनारियो और AUTO EXCEL SHEET आपका दोनों मैच होना चाहिए। अगर मैच हो रहा है तो इसका मतलब आपने सिनारियो राइट कैलकुलेट किया है, राइट बनाया है। अब हम लोग शॉर्ट स्ट्रैंगल का भी एग्जांपल देख लेते हैं AUTO EXCEL SHEET में। तो शॉर्ट स्ट्रैंगल में हम लोगों ने एक कॉल सेल किया है, एक पुट सेल किया है। तो ध्यान से देखना, एक कॉल है और एक पुट है, तो पुट है इसलिए मैंने माइनस वन लिख दिया। एक कॉल सेल किया है माइनस वन, एक पुट सेल किया है माइनस वन। यहाँ पर आपको स्ट्राइक प्राइस लिखना है, 195 का कॉल सेल किया है, कॉल के सामने कॉल का स्ट्राइक प्राइस, पुट के सामने पुट का स्ट्राइक प्राइस 185। तीन तीन रुपया प्रीमियम लिख लिया। बाकी के सेल में मुझे वैल्यू जीरो रखना है क्योंकि मैंने जो ट्रेड लिया था वो मैंने प्लॉट कर दिया है, तो बाकी के सेल में वैल्यूज क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। 4000 लॉट साइज लिखा, एट द मनी स्ट्राइक लिखा अब मुझे पता है कि मैं एक्सपायरी वीक में ट्रेड कर रहा हूँ तो पावर ग्रिड 120 आ नहीं सकता है, क्योंकि एक्सपायरी वीक में मैं ट्रेड कर रहा हूँ, बहुत कम टाइम बचा है 120 पावर ग्रिड आ नहीं सकता है। तो सिनारियो का रेंज क्या करना पड़ेगा, छोटा करना पड़ेगा। तो अभी आप देख सकते हो मैंने स्ट्राइक डिस्टेंस टू रुपीज किया, अगर रेंज में रह रहा है तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड आएगा, 180 तक चार हजार रुपये आएगा, 180 के नीचे जाने लगा तो लॉस लगना चालू हो जाएगा। आप देख सकते हो 180 तक चार हजार रुपये आ रहा है, उसके नीचे जाना चालू हुआ तो लॉस लगना चालू। 179 आपका ब्रेक इवन पॉइंट है, 179 के नीचे आपको लॉस लग रहा है, 200 के ऊपर आपको लॉस लग रहा है। तो आई होप आपको सिनारियो समझ में आ रहा होगा, AUTO EXCEL SHEET समझ में आ रहा होगा। ये एक्सेल शीट मैंने आपको दे दिया ताकि आप कैलकुलेशन करने में ईजी हो जाए आपको, और आप during the live market scenario बहुत फास्ट बना सको। आई होप आपको ये AUTO EXCEL SHEET बहुत अच्छा लगा होगा। लाइव मार्केट में यूज करने के लिए दिया है ताकि आप जब मैनुअली सिनारियो बनाओगे हो सकता है आपको टाइम लगे और तब तक प्राइजेस चेंज हो जाए, तो इसीलिए मैंने आपको ये दिया है AUTO EXCEL SHEET, ताकि आप लाइव मार्केट में सिनारियोज बहुत फास्ट तरीके से बना सको। अब यहाँ पर मैंने कहीं भी स्टॉक का नाम लिखने का जगह नहीं दिया है, तो आप क्या कर सकते हो, इसको सेव कर सकते हो। अब यहाँ पर कहीं भी मैंने स्टॉक का नाम लिखने का जगह नहीं दिया है, तो आप क्या कर सकते हो, जब आप इसको सेव करोगे तो power grid short strangle strategy ऐसे आप नाम दे सकते हो, तो आपके लिए इजी हो जाएगा। इसको आपको सेव एज करना है, कॉपी बना लेना है, वापस आप इसमें मॉडिफाई कर सकते हो। ये एक्सेल शीट का बैकअप आपको तीन चार जगह रखना है, एक कॉपी सी ड्राइव में, एक कॉपी डी ड्राइव में, ऐसे, ताकि कभी भी ये फाइल अगर करप्ट होता है, अगर आपने कुछ गलत फॉर्मूला टाइप कर दिया, कुछ करप्ट हो गया फाइल, तो आपके पास बैकअप कॉपी होना चाहिए। तो ये आप बैकअप कॉपी रखना तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। तो आप एक फोल्डर बना लो सिनारियोज का, उसमें आप अलग-अलग सिनारियोज बना के AUTO EXCEL SHEET में सेव कर सकते हो। जैसे अभी मैंने आपको एग्जांपल बताया, bull call spread, protective call, short strangle, ऐसे आप तीन फाइल सेव कर सकते हो AUTO EXCEL SHEET में। एक का नाम रह सकता है बुल कॉल स्प्रेड, एक का नाम हो सकता है शॉर्ट स्ट्रैंगल, एक का नाम हो सकता है प्रोटेक्टिव कॉल। स्टॉक का नाम के साथ में आपको स्ट्रैटेजी का नाम लिख देना है, तो आपको ईजी रहेगा आइडेंटिफाई करने के लिए। जब आप फाइल का नेम देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये स्ट्रैटेजी का सिनारियो है, इस स्टॉक में सिनारियो है। आई होप आपको सिंपल लॉजिक समझ में आ रहा होगा किस तरीके से आपको सिनारियोज मेंटेन रखना है अपने फोल्डर में, ताकि आपको कैलकुलेशन में ईजी हो और ट्रेडिंग करने में आसानी हो जाए। तो ये वीडियो में इतना ही। Thanks lot for joining the option course. ये लेवल वन प्रोग्राम था जो आपने अभी कंप्लीट किया है। अगर आपको एडवांस स्ट्रैटेजी सीखना है, एडवांस लेवल पे ऑप्शन सीखना है, तो आप हमारा options level two program join कर सकते हो। Thank you.